उत्तरप्रदेश के आजमगड में एक हैरान कर दिने वाला मामला सामने आया है जी हाँ, यहां 42 साल बाद एक महिला मरकर जिन्दा लोटी है यकीन नहीं हो रहा न खुद महिला के गाव वाले ही इस घटना से हैरान है महिला अपनी पहचान बताने के लिए डिने टेस्ट तक कराने को तयार है मामला ने ऐसी तूल पकड़ी की जीले भर के लोग इसी बारे में चर्चा कर रहे हैं प्रशासन में मच गया हड़कंप महिला के अचाना क्यूं सामने आने से प्रशासन की परिशानी सबसे ज़्यादा बढ़ गई है जी हां, दरसल, वायूं की आजमगड, कप्तान गमनज्थाना के भवनपुर निवासी महिला को अभिलेखों में मृत दिखा दिया गया यह सब जांच अधिकारी बीडियो के निर्देश पर किया गया ग्राम रिकास अधिकारी ने बिना गाव में गए और जांच की ए महिला की मृत रिपोर्ट लगा दी जिससे की महिला को मरा हुआ दिखा दिया गया सरकारी कागजात में महिला की मौत 42 साल पहले दिखा दी गई जब इस बात की जानकारी महिला को हुई तो उसने गलत रिपोर्ट लगाने का आरोप लगा कर डिने टेस्ट कराने की चेतावनी दे दी इसके बाद भवनपुर निवासी बंशराजी पतनीस्व बोधन यादव ने 7 अगस्त को समपून समाधान दिवस पर सगडी तेहसील में प्रार्थना पत्र दिया उसने लिखित और पर आरोप लगाया कि उसे फरजीवाडा कर अभिलेखों में मृतक दिखा दिया गया जबकि वे जिन्दा है महिला ने बताया कि उसे 1976 में मृतक दिखाया गया है जबकि उसके पास मौझूद 1988 और 81 की परिवार रजिस्टर की कॉपी में वो जिन्दा है सिर्फ इतना ही नहीं महिला के पास अपना आधार कार्ड भी है इस तरह पकड़ में आया फर जीवाडा शिकायत संख्या 3096 औरब 51 करोड 80, 917 की जाज के लिए प्रभारी अधिकारी संपूर्ण समाधान दिवस ने वीरियो बिल्रीया अगमनज को अधिकृत किया वीरियो ने इसकी जाज ग्राम विकास अधिकारी सत्य प्रकाश सिंग से कराइ सत्य प्रकाश सिंग ने बिना पीड़िता से मिले और ग्राम प्रदान का बयान लिये रिपोर्ट प्रस्तुत करदी की बंशराजी पतनी स्वव बोधन की मौत दिनांक 8 जुलाई 1976 को हो चुकी है प्रकरण करदिया निस्तारित प्रकरण को निस्तारित कर दिया गया है पीड़िता बंशराजी ने बताया कि जांच अधिकारी सत्य प्रकाश सिंग नवगाव आये और नहीं कोई जाच की मैं जिन्दा हूँ और अपने भतीजे राम कोमोल के पास रहती हूँ मेरे पास तीन जीवित शदी शुदा पुतरियां है यदी कोई शक है तो मेरा DNA टेस्ट करा लिया जाए जांच निकारी सत्य प्रकाश सिंग ने मृत्यू प्रमान पत्र और शवदा प्रमान पत्र की बात की है न तो मुझे कोई प्रमान पत्र दिया जा रहा है और नहीं विपक्षी का नाम पता बताया जा रहा है। महिला ने यह भी आरोप लगाया कि सत्य प्रकाश सिंग ने नाजायर जलाब लेकर अपने पद का दुरुपयोग करते हुए उसे मृतक घोशित करने के लिए घलत महिला की उम्र 92 वर्ष हो चुकी है वहीं गाव में केवल कुछ आबादी की जमीन बच्ची है महिला ने इसे अपने भतीजे राम को मलक को वसियत किया है लेकिन जब तर महिला जीवित है तब तक जमीन पर मालक अना भक महिला का रहेगा। महिला का कहना है कि इसी जमीम के लिए उसे मृतक घोशित किया जा रहा है इस बाबत जब बीडियो बिल्रिया गनज से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मामला जानकारी में है यदि बन्शराजी जिन्दा है तो मैं जल्दी ही मिलकर अभिलेखों के जाच करूँगा और दोशियों के खिलाफ कारवाई करूँगा इस बारे में एस डियेम सगडी पंकज कुमा श्रिवास्तव का कहना है कि प्रकरण सनाग्यान में नहीं था स्वय हम गाव में जाकर मामले की जाच करूँगा यदि किसी कर्मचारी या अधिकारी की और से घलत रिपोर्ट लगाई गई है तो इसके बारे में जलाधिकारी को रिपोर्ट भेजी जाएगी